तो दोस्तों, पिछली क्लास में हमने अक्षांश रेखाओं को अच्छे से समझा था और आज की इस क्लास में हम देशांतर रेखाओं को समझने वाले हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहले समझिए कि जो ऊपर से नीचे की ओर जो ये रेखाएं होती हैं इन्हें देशांतर रेखाओं के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? इन्हें हम देशांतर रेखा कहते हैं। और ये रेखाएं उत्तर तथा दक्षिण ध्रुवों पर एक बिंदु पर मिल जाती हैं। यहाँ पे आप देखिए, ये है उत्तरी ध्रुव, यह है उत्तरी ध्रुव और नीचे वाला है दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव पर ये जो रेखाएं हैं ये आकर के मिल जाती हैं एक पॉइंट पर। अब नेक्स्ट पॉइंट में बढ़िए आप, दिया गया है कि ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतर के बीच की दूरी बढ़ती जाती है। जैसे जैसे हम ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ेंगे तो जो देशांतरों के बीच की दूरी है वो बढ़ती जाएगी। ये आप देखिए, ये बीच वाली विषुवत रेखा है और दो देशांतर रेखाओं के बीच सबसे अधिक दूरी इसी विषुवत रेखा पर देखने को मिलती है। और यहीं पर ही आप देखिए कि दो देशांतरों के बीच की जो अधिकतम दूरी है वो सबसे ज़्यादा यहीं पर ही आपको देखने को मिलेगी, जो कि 111.32 किलोमीटर होती है। ठीक, ये आपको याद रखना है। और इन्हीं दो देशांतरों के बीच की दूरी को गोरे नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? तो गोरे नाम से जाना जाता है। अब देखिए आप कि हम इन्हीं देशांतर रेखाओं को globe की जगह वर्ल्ड मैप पे देखते हैं तो वो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर आप देखिए कि जो आप बिल्कुल बीचों बीच में येलो कलर की लाइन देख रहे हैं, इसे जीरो डिग्री देशांतर रेखा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? इसे जीरो डिग्री देशांतर रेखा के नाम से इसे जाना जाता है। ठीक, अब यहाँ पर आप समझिए कि जीरो डिग्री देशांतर रेखा के दाहिनी ओर यानी कि इस ओर जितनी रेखाएं हैं इन्हें पूर्व देशांतर के नाम से जाना जाता है। और वहीं जीरो डिग्री देशांतर रेखा के बाईं ओर यानी इस ओर जितनी रेखाएं हैं उन्हें पश्चिमी देशांतर के नाम से जाना जाता है। इस ओर है पूर्वी देशांतर रेखाएं और इस ओर की रेखाएं हो जाती हैं पश्चिमी देशांतर की रेखाएं। अब थोड़ा सा उस पॉइंट को समझते हैं जहां से डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, ये जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है इसे प्रधान मध्याह्न रेखा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तो इस रेखा को प्रधान मध्याह्न रेखा और इसे प्रमुख याम्योत्तर रेखा के नाम से जाना जाता है। इसके दो नाम हैं, एक तो प्रधान मध्याह्न रेखा और दूसरा है प्रमुख याम्योत्तर रेखा। और तीसरा नाम इसका मैंने बताया कि इसे जीरो डिग्री देशांतर रेखा के नाम से भी जाना जाता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रमुख याम्योत्तर रेखा कहाँ से होकर के गुजरती है, तो ये जो प्रमुख याम्योत्तर रेखा है ये लंदन इंग्लैंड में एक रॉयल वेधशाला है जो कि ग्रीनविच से होकर के गुजरती है। कहाँ से होकर के गुजरती है? तो ये लंदन इंग्लैंड से रॉयल वेधशाला के ग्रीनविच से होकर के गुजरती है। यहाँ पर जो आप ये येलो कलर में देख रहे हैं ये है इंग्लैंड कंट्री। कौन सी कंट्री?
इंग्लैंड कंट्री, और यहीं पर ही लंदन से होकर के गुजरती है प्रमुख याम्योत्तर रेखा। अब यहाँ पर देशांतर रेखाओं की संख्या समझ लेते हैं। तो पूर्वी साइड में होती हैं 180 देशांतर रेखाएं और वहीं पश्चिमी साइड में होती हैं 180 देशांतर रेखाएं। 180 इधर और 180 पूर्वी साइड में, तो कितनी हो गई टोटल? हो जाती हैं 360 देशांतर रेखाएं। कितनी होती हैं? 360 टोटल। ठीक, तो मैं आशा करता हूं इतना आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा एक और चीज़ रह गई थी, इसे भी आप समझ लीजिए कि जो ऊपर से नीचे की ओर रेखाएं खींची जाती हैं इन्हें तो हम देशांतर रेखाओं के नाम से जानते हैं, और वहीं पूरब से पश्चिम की ओर जो रेखाएं यूं खींची जाती हैं इन्हें हम अक्षांश रेखाओं के नाम से जानते हैं। इन्हें किस नाम से जानते हैं? अक्षांश रेखाओं के नाम से जानते हैं। अब बताइए आप कि इस तरह से मैंने अक्षांश रेखाएं खींच दी और ऊपर से देशांतर रेखाएं खींची हुई हैं, तो आप बताइए कि इन्हें किस नाम से जाना जाता है जिसमें अक्षांश रेखाएं भी हों ऊपर से नीचे की ओर और पूरब से पश्चिम की ओर अक्षांश रेखाएं भी हों, तो इन्हें ग्रीड के नाम से जाना जाता है। इसे किस नाम से जाना जाता है? इसे ग्रीड कहा जाता है। हिंदी में भी ग्रीड और इंग्लिश में भी इसे ग्रीड ही कहते हैं, G R I D E, grid. ठीक, तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।